यहाँ से आप अपनी फ्यूल लिड को ओपन कर सकते हो, ठीक है, जब भी आप डीजल वगैरह भरवाने जाते हो। यहाँ से आप अपना, मुझसे किसी ने कमेंट सेक्शन में ये पूछा था कि Mahindra Scorpio S11 के dashboard में जितनी भी बटन लोकेटेड है उनके बारे में एक वीडियो बनाइए, तो मैं उसी के लिए आपको ये वीडियो आज दे रहा हूँ। So hello guys, welcome to another fresh episode video of Kshitij Dwivedi different videos. और आज के इस वीडियो में करते हैं बात थोड़ी सी अलग, थोड़ी सी डिफरेंट। सो मेरा नाम है क्षितिज द्विवेदी और आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा all the buttons located in Mahindra Scorpio dashboard. So video को देखते रहिएगा लास्ट तक और वीडियो में बढ़ते हैं आगे। तो ये है आपके light controls और ये है wiper controls. सबसे पहले आ जाते हैं इसकी तरफ, तो यहाँ पे आपको दो डायल्स देखने को मिलते हैं। पहले से आप अपने मेन headlamp को ऑन कर सकते हो, तो यहाँ पे आपको दो बार घुमाने के लिए दिया गया है। पहली बार घुमाते हो तो आपकी पोजीशनिंग लैंप जलती हैं, यहाँ पे एलईडी आईब्रोज दी गई हैं। आप यदि दूसरी बार इसको घुमाते हो तो आपका मेन headlamp ऑन हो जाता है। दूसरे डायल की अगर बात करें तो जब आप पहला डायल पूरी तरीके से घुमा देते हो, जब आप दूसरे डायल को घुमाना शुरू करते हो तो पहली बार जब आप घुमाते हो तो इससे फॉग लैंप ऑन हो जाते हैं। जब आप इसको दूसरी बार घुमाते हो, बाय डिफॉल्ट पे ये सेट हो जाता है कि जब भी आप अपने मेन डायल से पोजीशनिंग लैंप को ऑन करोगे तो उसके साथ फॉग लैंप भी ऑन हो जाएंगे। चलो मैं आपको इसका डेमो दे देता हूँ। अब जब आप यहाँ पे पोजीशनिंग लैंप को ऑन करोगे ना, तो एलईडी आईब्रो के साथ नीचे का फॉग लैंप भी जलेगा। wiper control की अगर बात करें तो यहाँ पे वेरिएबल इंटरमिटेंट मोड देखने को नहीं मिलता, आपको फिक्स्ड स्पीड देखने को मिलती है। आगे करना है लो वाली स्पीड पे चलेगा, और यदि हाई पे चलाना है तो ये मिस्ट वाला मोड दिया गया है, मतलब यदि आपको एक बार wiper चलाना है तो आप इसको करोगे। अब यहाँ पे भी आपको एक डायल देखने को मिल जाता है। इस डायल को यदि आप घुमाते हो पहले राउंड पे तो पीछे वाला wiper चलेगा। यदि आप पीछे वॉशर्स भी चलाना चाहते हो तो फिर आपको एक बार और घुमाना पड़ेगा इसको। ये जो दूसरा डायल है ना, ये काम ही नहीं करेगा, ये ऐसे डमी है। आ जाते हैं स्टीयरिंग व्हील की तरफ, तो यहाँ पे आपको माउंटेड controls देखने को मिल जाते हैं। राइट साइड की बात करें तो ये पूरा क्रूज control का सेटअप दिया गया है, जहाँ पे इस बटन से जो RES लिखा है, क्रूज control को आप रीसेट कर सकते हो। ये बेसिकली ACK जरूर लिखा है, लेकिन आज की डेट में ये वॉइस कमांड फीचर वाला बटन है। पता नहीं है 2018 में क्यों नहीं दिया गया। यहाँ से आप क्रूज control को ऑफ कर सकते हो और जब आप गाड़ी को चला रहे हो और आपको क्रूज control ऑन करना है तो इस प्लस को आप थोड़ी देर दबाए रहोगे ना कॉन्टिन्यूअसली, तो क्रूज control जो है वो ऑन हो जाएगा। क्रूज control में जितनी स्पीड को सेट करते हो उसको बढ़ा सकते हो या कम कर सकते हो। सपोज आपने 80 की स्पीड पे क्रूज control को किया है तो आप यहाँ से 90, 100 वगैरह कर सकते हो और यहाँ से आप 70 और 60 कर सकते हो, जो जितनी भी आपको करनी हो। ये है आपके ऑडियो ब्लूटूथ फोन controls. यहाँ पे आप वॉल्यूम को म्यूट कर सकते हो। सोर्स जो चाहिए आपको CD, USB, radio, iPod, Bluetooth, aux. यहाँ से आप अपना सोर्स सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से आप वॉल्यूम को बढ़ा सकते हो और यहाँ से आप वॉल्यूम को कम कर सकते हो। ये आपके कॉल controls हैं। यहाँ से आप कॉल को रिसीव कर सकते हो और यहाँ से आप कॉल को कट कर सकते हो। अगर बात करें इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर की, दो आपको controls दिए गए हैं। पहला है आपका सेट का, दूसरा है आपका मोड का। मोड से आप क्या देख सकते हो, कौन सी ट्रिप अभी आपकी है। तो अभी मेरी ट्रिप ए है, अब मैंने मोड दबाया तो ये मेरी ट्रिप बी आ गई। दोनों ट्रिप जो है वो जीरो पे हैं। यदि मान लीजिए कोई भी एक पर्टिकुलर ट्रिप आपकी कोई डिस्टेंस ट्रेवल किया है तो आपको अगर रीसेट करना हो ना तो आप इस बटन को थोड़ी देर दबाओगे और आपकी जो ट्रिप है वो रीसेट हो जाएगी। तो ये बेसिकली आपका ट्रिप रीसेट करने का बटन है। नाउ आ जाते हैं ड्राइवर साइड controls में, ये वाले में। यहाँ से आप ORVM को एडजस्ट कर सकते हो इलेक्ट्रिकली। अभी मैंने यहाँ पे सपोज सेंटर पे रखा है, इसका जो डॉट है अभी वो सेंटर पे है, तो अभी आपके कोई भी ORVM जो है वो एडजस्ट नहीं होंगे। ना अगर मैं इसको राइट पे घुमा दूं, अब आप देखिएगा नीचे कर रहा हूं तो ये नीचे जा रहा है, ऊपर कर रहा हूं तो ये ऊपर जा रहा है। यहाँ से आप अपनी फ्यूल लिड को ओपन कर सकते हो जब भी आप डीजल वगैरह भरवाने जाते हो। यहाँ से आप अपना डिफॉगर ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो। ये आपकी बीम लेवल एडजस्टमेंट है। headlamp की जो बीम है उसको ऊपर या नीचे कर सकते हो। ये जैसा कि आप देख सकते हो, अगर जीरो पे कर दो इसको, ये आपके एसी वेंट्स को क्लोज या ओपन करने का रहता है। यहाँ से आप अपनी सीडी को इजेक्ट कर सकते हो। यहाँ से आप रेडियो पे जा सकते हो, जो भी आपको एएम की चाहिए या एफएम की चाहिए। ये फ़ोन का बटन है, यहाँ से आप अपने फ़ोन के सारी चीज़ों को एक्सेस कर सकते हो। कॉल लॉग हो गया, कॉन्टैक्ट्स हो गए। इन्फो में जाते हैं, fuel info, Tiretronics, reverse camera, alert, service info, ये सब आप देख सकते हो यहाँ से। इक्वलाइजर में जाएंगे, नॉर्मल चाहिए, जैज चाहिए, पॉप चाहिए, आप इक्वलाइजर में जाके वो चीज़ देख सकते हो। डिस्क इन जो लिखा हुआ है यहाँ पे रेड लाइट जलेगी जब आपकी सीडी अंदर होगी। होम जो रहता है, आपकी जो स्क्रीन रहती है वहाँ से आप डिफरेंट मोड्स को यूज़ कर सकते हो। Media, radio, phone, car info, Navigation, settings, home button में आप जाके ये चीज़ें कर सकते हो। बाकी नेविगेशन के लिए यहाँ पे डेडिकेटेड आपको बटन भी देखने को मिल जाती है। मैप माई इंडिया के साथ वाला जो नेविगेटर है यहाँ पे Mahindra का, वो काफ़ी अच्छा है। यहाँ से आप अपने कॉल को रिसीव कर सकते हो, यहाँ से कॉल को कट कर सकते हो। यहाँ से आप वॉल्यूम को कम या ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ से आप अपने infotainment system को म्यूट कर सकते हो और अनम्यूट कर सकते हो। और अगर आप थोड़ी देर इसको दबा के रखोगे तो आपका जो infotainment system है वो बंद हो जाएगा। यदि फिर से चालू करना है आपको एक बार टच करना है इसको। यहाँ से आप अपनी एफएम की फ्रिक्वेंसी चेंज कर सकते हो। यहाँ से आप अपने एफएम की फ्रिक्वेंसी को ऑटो सिलेक्ट कर सकते हो। नाउ आ जाते हैं फुली automatic टेम्परेचर control की तरफ। तो यहाँ से आप वेंट का डायरेक्शन सिलेक्ट कर सकते हो, सामने से चाहिए, सामने और लेग रूम में चाहिए, यहाँ फ्रंट से भी आए और नीचे लेग रूम पे भी आए तो आपका ये वाला बटन, यदि सिर्फ लेग रूम में चाहिए तो ये वाला बटन, यदि लेग रूम में चाहिए और विंडशील्ड पे चाहिए तो ये वाला बटन, सिर्फ विंडशील्ड में चाहिए तो ये वाला बटन, रीसर्कुलेशन का बटन है, एसी ऑन ऑफ करने का बटन, यदि ये अगर आप हटा दोगे तो सिर्फ आपका फैन चलेगा। ये जो दो डायल दिए हैं ये आपका टेम्परेचर कम या ज़्यादा करने के लिए है, ये आपका automatic टेम्परेचर control को ऑन करने के लिए यदि आपको ऑटो एसी चाहिए। ये आपका फैन की स्पीड को कम या ज़्यादा करता है, ये वाला जो डायल है। इससे हम पूरा सिस्टम जो है वो ऑफ कर सकते हैं। इसको घुमाना पड़ेगा और एसी को करना पड़ेगा हाई पे, और यहाँ से ऑटोमेटिकली जो एसी का मोड है वो डिसेबल हो जाएगा और देन आपका जो हीटर है वो ऑन हो जाएगा। आते हैं नीचे की तरफ, तो ये पुराने मॉडल में तीन buttons आती थी, ये आपका स्टार्ट स्टॉप वाला है तो ये तो अभी भी आता है। यहाँ पे आप माइक्रो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हो। ये आपका rain sensing wipers को ऑन या ऑफ करने का बटन है, ये आपका automatic headlamp ऑन करने का बटन है और ये आपका हजार्ड लैम्प ऑन करने का बटन है। तो यही है buttons जो कि dashboard पे लोकेटेड है, उसके बारे में ये पूरा वीडियो था। आई होप आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे समझ में आ गई हूँ, अगर नहीं आई हूँ देन आप मुझे बता सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिए। Thanks for watching me so patiently and bye bye.